हाय गाइस, मैं हूं Akanksha and welcome back to my channel. मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Homemade AloeVera Shampoo. आप सभी जानते हैं कि जो aloe vera gel होता है हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए कितना अच्छा होता है। मैंने आपके साथ बहुत कुछ ऑलरेडी शेयर कर रखा है aloe vera को यूज़ करके आप कैसे अपने स्किन को, अपने बालों को अच्छा कर सकते हैं। तो आज उसी aloe vera gel को जो हम नेचुरल प्लांट से निकालते हैं, उसी aloe vera gel की हेल्प से हम आज एक shampoo रेडी करने वाले हैं जो कि आपके बालों को बहुत अच्छा कर देगा। वैसे तो aloe vera gel हमेशा ही हमारी स्किन के लिए, बालों के लिए अच्छा होता है, लेकिन स्पेशली गर्मियों के लिए aloe vera gel बहुत अच्छा माना जाता है। होता क्या है फ्रेंड्स, गर्मियों में सनलाइट की वजह से हमारे बाल डैमेज होना स्टार्ट हो जाते हैं, या गर्मी की वजह से हमारे पसीना आता है, स्वेटिंग होती है, तो हमारे बाल रूखे हो जाते हैं और स्वेटिंग की वजह से हमारे बाल झड़ने लगते हैं, हमारा Hair fall इंक्रीज हो जाता है, साथ ही साथ हमारे बाल झाड़ू की तरह ड्राई, डैमेज, रफ हो जाते हैं। तो उस केस में जो aloe vera gel होता है बहुत अच्छा काम करता है हमारे बालों के लिए। अगर आप चाहें तो aloe vera gel को नॉर्मल प्लांट से डायरेक्ट लेके आप अपने बालों में ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। मैंने उसकी भी वीडियो ऑलरेडी शेयर कर रखी है कि कैसे आप aloe vera लीफ को अपने बालों में डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, उसके भी अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं। लेकिन आज मैं आपके साथ shampoo शेयर करने वाली हूँ और इस shampoo में पूरी पूरी कैपेबिलिटी है, पूरी पूरी इसमें क्षमता है। अगर आपने अपने बालों में ऑयलिंग कर रखी है तो बहुत ही ईजिली जो आपके बालों में ऑयल है उसको ये shampoo दूर कर सकता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल विजिट कर रहे हैं या फिर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ कि मैं आपके लिए वीक में थ्री डेज वीडियोस लेके आती हूँ, वो hair care, skin care, amazing से DIY, और जो DIY और रेमेडीज़ होती है वो यूज्ड एंड टेस्टेड होती है, उसके बाद ही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अमेजिंग रिजल्ट मिलते हैं, आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी, आपके बाल अच्छे हो जाएंगे नेचुरल इंग्रेडिएंट को यूज़ करके। अगर आपको इन टॉपिक्स में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो प्लीज़ सबसे पहले जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ जो बेल बटन है उसको क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इससे क्या होगा कि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जानते हैं कि इस aloe vera shampoo के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं। तो इसका जो मेन और सबसे अच्छा एडवांटेज फ्रेंड्स ये है कि ये आपके Hair fall को कंट्रोल करेगा, जो कि सबकी और मेन प्रॉब्लम है आजकल शायद Hair fall की, तो आपके Hair fall को ये कंट्रोल कर देगा। साथ ही साथ अगर आपके बालों का जो मॉइस्चर है वो कहीं गायब हो गया, ख़त्म हो गया, तो आपके बालों में मॉइस्चर लाएगा, आपके बालों को हाइड्रेटेड रखेगा।
आपके बाल झाड़ू जैसे हो गए हैं, अगर आपके बालों में जो ड्राइनेस, आपके बाल ड्राई हो गए हैं, रफ हो गए हैं, आपके बालों की जान है वो चली गई है, तो आपके बालों में मॉइस्चर लाएगा, आपके बालों को हाइड्रेट रखेगा, आपके बालों को नरिश करेगा, आपके बालों में शाइनिंग लाएगा, स्मूथ बनाएगा, सिल्की बनाएगा और आपके झाड़ू जैसे बालों को दूर करके एकदम आपके बाल हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बना देगा। साथ ही साथ आपके बालों को स्ट्रेट करने की इसमें बहुत अच्छी कैपेसिटी है। अगर आपके बालों में डेंड्रफ हो गया है तो उसको बहुत अच्छे से दूर करेगा, क्योंकि aloe vera gel में होती है एंटी बैक्टीरियल एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी, तो ये आपके डेंड्रफ को या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको बहुत अच्छे से दूर करेगा और आपके बालों को बहुत अच्छा बना देगा, सिल्की बना देगा। तो इसके अमेजिंग एडवांटेजेस हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि इस aloe vera shampoo को आपको कैसे प्रिपेयर करना है।
हमें जो मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पर यूज़ करना है वो है aloe vera लीव्स। हमको प्लांट से aloe vera लीव्स को कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार aloe vera लीव्स को कट कर लिया है, लेकिन आपको aloe vera लीव्स को कट करके तुरंत यूज़ नहीं करना है। आप देख सकते हैं येलो कलर का पॉइजन है। आप जब aloe vera लीव्स को प्लांट से कट करते हैं तो ऐसा पॉइजन निकलता है जो कि हमारे स्किन के लिए और हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लीफ को लेके जिस साइड से आपने लीफ को कट किया आपको ग्लास में उस साइड से थोड़ी देर के लिए दस मिनट के लिए उल्टा करके रख देना, जिससे जितना भी पॉइजन है इस aloe vera लीफ में वो पूरा निकल जाएगा। दस मिनट बाद क्या करना है, आप देख सकते हैं, आप देखेंगे कि सारा पॉइजन निकल के ग्लास में आ जाएगा। आपने जिस साइड से aloe vera लीफ को कट किया था उधर से आपको aloe vera लीफ का थोड़ा सा पार्ट निकाल के अलग कर देना है, जिससे जो पॉइजन वाला पार्ट है वो अलग हो जाएगा। अब जो साइड में जो कांटे वाला पोर्शन है, आप देख सकते हैं इस तरीके का, इसको आपको साइड से थोड़ा कट कर लेना, जिससे जब हम इस aloe vera लीफ का जो shampoo बनाएं तो ये हमारे बालों को कोई नुकसान ना पहुंचाए। तो मैंने इस तरीके से करके सारी लीव्स की कांटे वाला पोर्शन अलग कर लिया, साथ ही साथ जहाँ से हमने aloe vera लीफ को कट किया था वो वाला पोर्शन भी अलग करके हटा दिया है। तो इस तरीके से हमारे पास aloe vera लीव्स आ चुकी है एकदम अच्छी से। अब हम इनको वॉश कर लेना है, क्योंकि हमने इसको कट किया था, ये जो प्लांट होता है वो ओपन एरिया में होता है, धूल मिट्टी जितनी भी होती है सारी क्लीन हो जाए, क्योंकि हम इन aloe vera लीव्स को ऐसे ही यूज़ करेंगे, हम इसका जेल एक्सट्रैक्ट नहीं करेंगे। अब आपको लेना है मिक्सी जार और इन aloe vera लीफ को स्मॉल स्मॉल पीसेस में कट कर लेना है। जो ग्रीन वाला पार्ट है उसके साथ उसके साथ ही हम इस aloe vera लीफ को कट कर रहे हैं, इसको हटा नहीं रहे हैं। हमने इसको स्मॉल स्मॉल पीसेस में कट कर लिया है। अब हमें इसको पीस लेना है, अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और हमें इसका निकालना है एक जूस फॉर्म का, एक जेल फॉर्म की कंसिस्टेंसी का पेस्ट। जैसे shampoo की कंसिस्टेंसी होती है आपको उसी तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है और आपको पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं करना, आपको विदाउट पानी इसको ग्राइंड करना है, एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है। आप देख सकते हैं जेल फॉर्म की, वाटरी फॉर्म की कंसिस्टेंसी आ चुकी है, एकदम स्मूथ पेस्ट बन चुका है, इसमें बिल्कुल भी लम्प्स नहीं है, बिल्कुल लम्प्स नहीं रहने चाहिए इसके। अब आपको क्या करना है, जो ये है इसमें स्मॉल स्मॉल पीसेस होंगे क्योंकि हमने जो ग्रीन वाला पार्ट था उसको भी एक साथ पीस लिया है। तो स्मॉल स्मॉल जो ग्रीन वाले पार्ट, लीफ पार्ट के कुछ कुछ लम्स, कुछ कुछ पार्टिकल्स रह गए होंगे, तो इसको हमें अच्छे से स्ट्रेन कर लें जिससे हमारा एकदम प्योर जेल फॉर्म निकल के आ जाए। अगर आप चाहें तो कोई स्मूथ कपड़े से इसको स्ट्रेन कर सकते हैं, कॉटन के या फिर चीज़ क्लॉथ से। मैं यहाँ एक ऐसी स्मूथ सी स्ट्रेनर ले रही हूँ, उससे इसको स्ट्रेन कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई कॉटन क्लॉथ भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमें एकदम इसका स्मूथ जेल फॉर्म की कंसिस्टेंसी चाहिए, बिल्कुल भी इसमें कोई लम्स नहीं होने चाहिए। नहीं तो क्या होगा कि जब हम इसको अपने shampoo को अपने बालों में यूज़ करेंगे तो हमारे बालों में जो aloe vera gel की प्लांट का जो पार्ट है, लीफ है, लीफ का पार्ट है, वो आ सकता है, फिर हमारे बालों में फंस जाएगा। तो जब हम वॉश करेंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम होगी, इसलिए आपको एकदम स्मूथ कंसिस्टेंसी का, सॉफ्ट कंसिस्टेंसी का पेस्ट फॉर्म का चाहिए। और जब हम इसको ऐसे स्ट्रेन करेंगे तो आप नोटिस करेंगे स्ट्रेन करते करते जितना जेल है हमारे एक बाउल में कलेक्ट हो जाएगा और जो हमारा ग्रीन पार्ट बचेगा, जो हमारे कुछ पार्टिकल्स, कुछ कुछ इस कुछ फाइन पार्टिकल्स बचेंगे वो रह जाएंगे, जो कि हमारे बालों में फंसने का डर रह सकता है। बाद में आप देख सकते हैं ये इस तरीके का पार्टिकल्स बच चुके हैं। इसको हमें हटा के फेंक देना, इसको यूज़ नहीं करना है। यही जो पार्टिकल्स होते हैं जो हमारे बालों में फंस जाते हैं और फिर प्रॉब्लम करते हैं, तो इसको हम हटा के रिमूव कर देते हैं। आप देख सकते हैं हमें एकदम स्मूथ फाइन पेस्ट फॉर्म का मिल चुका है, जिसकी कंसिस्टेंसी एकदम जेल फॉर्म की है। जैसे shampoo की कंसिस्टेंसी होती है सेम उसी फॉर्म की कंसिस्टेंसी हमारी यहाँ पर हमें मिल चुकी है। अब हम इसकी हेल्प से अपने आगे shampoo को प्रिपेयर करेंगे। अब जो हम इसमें सेकंड इंग्रेडिएंट यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो है ऑयल। ऑयल आप ले सकते हैं olive oil, almond oil, sweet almond oil, coconut oil. तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं हाफ टेबल स्पून ऑयल। अगर आप, मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है या आप कोई भी अपना फेवरेट ऑयल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्कैल्प बहुत ज़्यादा ऑयली है तो आप इसको अवॉइड कर दीजिए। जिसके स्कैल्प बहुत ज़्यादा ड्राई है या नॉर्मल है वो लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑयली स्कैल्प वाले इसको अवॉइड कर लीजिए। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो है, वो है Vitamin E के कैप्सूल। ये हमारे hair growth को प्रमोट करता है, साथ ही साथ हमारी जो shampoo की सेल्फ लाइफ है उसको इंक्रीज़ कर देता है। तो मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ थ्री Vitamin E के कैप्सूल। अगर आपके पास इस, ये नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, अगर है तो आप इसको यूज़ कर लीजिए। हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, हमारे बालों को नरिश करते हैं, हेल्दी बनाते हैं और साथ ही साथ हमारी ग्रोथ को इन्हेंस करते हैं। अब हमें इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमारी इस फॉर्म की कंसिस्टेंसी इनके रेडी हो जाएगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये shampoo है आपके ऑयल को भी दूर करने की कैपेसिटी रखता है। अगर आपके बालों में ऑयल लगा हुआ है तो उसको अच्छे से क्लीन कर देगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पर यूज़ करना है कुछ shampoo बेस। आप चाहें तो जो बेबी सोप होता है, बेबी shampoo होता है जॉनसन का, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आपका जो कोई फेवरेट shampoo हो उसको यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर मम्मा अर्थ का shampoo ले रही हूँ, मैं इसको ही यूज़ करती हूँ, तो उसको मैं यहाँ पर यूज़ कर लूँगी। इस, इसकी मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ फाइव टू सिक्स स्पून भर के, मैं एकदम स्पून भर के यहाँ shampoo यूज़ करने वाली हूँ। मेरा ये फेवरेट shampoo है। अगर आप कोई और shampoo यहाँ पर यूज़ करते हैं तो उसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो जो सोप बेस आता है नॉर्मल मार्केट में उसमें कोई केमिकल नहीं होता, आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
आपको जो कंफर्टेबल हो वो यूज़ कर सकते हैं। हमें एक shampoo का बेस यूज़ करना है जिससे हमारा जो ऑयल है वो ईजी रिमूव हो सके। तो हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है उसके बाद, और मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं जो कंसिस्टेंसी है एकदम shampoo जैसे कंसिस्टेंसी आई है। जो मार्केट में हम shampoo परचेज़ करते हैं, उसको यूज़ करते हैं, वही कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, एकदम प्योर वैसे ही shampoo लग रहा है। और सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स ये है, हमने इसमें कोई भी कलर यूज़ नहीं किया है और बिना कलर ऐड किए हमारा जो ये कलर है ग्रीन कलर का एकदम ये शो कर रहा है कि आपके, आपका ये aloe vera shampoo ही बन के रेडी हुआ है। विदाउट कलर विदाउट केमिकल हमारा ये हमारे सामने हमारा aloe vera shampoo बन के रेडी हो गया। बहुत ही अमेजिंग वर्क करने वाला ये shampoo और कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं एकदम मार्केट जैसी है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है इस shampoo में। तो अब हमें क्या करना है, आपको इस shampoo को किसी भी shampoo बोतल में जो आपकी खाली हो चुका हो shampoo उसमें इसको स्टोर कर लेना। तो मेरे पास एक मामाअर्थ के पहले इसका जो एक बोतल थी वो खाली हो चुकी थी, उसमें मैं इसको ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो, तो पहले मैं इसको ग्लास में ट्रांसफ़र करती हूँ, उसके बाद में ईजिली इसको मैं बोतल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो इस तरीके से आप इस shampoo को बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा shampoo है। जो सोप बेस प्रिपेयर करना उसके लिए आप बेबी shampoo या आपके फेवरेट shampoo या नॉर्मल जो सोप बेस आता है उसको यूज़ करके shampoo को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो ये हमारा shampoo बनके रेडी हो गया। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, साथ ही साथ दिखा देती हूँ ये shampoo कितना अच्छा झाग बनाता है हमारे बालों में, कैसे ये ऑयल को क्लीन कर सकता है।
तो फ्रेंड्स आपने देखा कि aloe vera shampoo है बहुत ही ईजिली तरीके से बन के रेडी हो गया, बहुत ही नेचुरल तरीके से बनाया हमने इसको। और फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो कलर आया है एकदम नेचुरल aloe vera gel का जो shampoo मार्केट में मिलता है वही कलर आया है। कोई भी केमिकल हमने कोई भी कलर यूज़ नहीं किया है इस shampoo को प्रिपेयर करने के लिए। बहुत ही ब्यूटीफुल कलर आया है। और सबसे अच्छी बात फ्रेंड्स ये है कि एकदम ये मार्केट जैसा है। अगर आपने अपने बालों में ऑयलिंग कर रखी है तो बहुत ही ईजिली आपके जो बालों में ऑयल है उसको रिमूव कर देगा और आपके बालों को अच्छे से क्लीन कर देगा और साथ ही साथ आपके बालों को सॉफ्ट स्मूथ और हेल्दी बनाएगा। बालों को वॉश कैसे करना है, जैसे नॉर्मल shampoo को अपने बालों में अप्लाई करते हैं वैसे ही नॉर्मल आपको shampoo को अप्लाई करना है और नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। कोई भी इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल बिल्कुल नहीं है। अब हम बात करते हैं कि इस shampoo को आप स्टोर करके कितने दिन तक रख सकते हैं। पहली बात तो अगर आप चाहें तो इस shampoo को आप डेली मतलब जब हेयर वॉश करें तो इस shampoo को प्रिपेयर कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, मतलब फ्रेशली प्रिपेयर करके यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको लार्ज क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप इसको एक वीक तक बाहर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं। अगर आप इसको लार्ज क्वांटिटी में बना रहे हैं, मतलब एक महीने की बना रहे हैं, और अगर आपके बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है तो आपको इसको स्टोर करके रखना है फ्रिज में, क्योंकि हमने इसमें नेचुरल aloe vera gel use किया है, कोई भी प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं किए हैं, तो ये ख़राब हो सकता है, इसलिए आपको फ्रिज में रख के इसको स्टोर करना है। पर मेरा सजेशन यही है कि आप इसका जो shampoo है इसको आप इसको स्मॉल स्मॉल लॉट में प्रिपेयर कीजिए। आप इसको वन वीक के लिए प्रिपेयर कीजिए, यूज़ कीजिए, फिर अगेन आप वन वीक के लिए प्रिपेयर करके रख लीजिए। इस, इस तरीके से प्रिपेयर करने से ये shampoo ज़्यादा इफेक्टिवली वर्क करता है और ये ख़राब भी नहीं होगा। तो अगर आप इसको स्टोर करके ज़्यादा दिन तक रखना चाहते हैं तो आप फ्रिज में रखिए, लेकिन वन मंथ से ज़्यादा इसको स्टोर मत कीजिए, ख़राब हो जाएगा। वन मंथ तक आपको स्टोर करना है तो फ्रिज में करना है। और अगर आप फ्रेशली प्रिपेयर कर सकते हैं तो, तो बहुत ही अच्छा है। आप फ्रेशली इसको प्रिपेयर कीजिए, फ्रेशली यूज़ कीजिए, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे।
तो फ्रेंड्स ये shampoo बहुत ही अच्छा वर्क करने वाला है तो प्लीज़ एक बार इसको ट्राई कीजिए, आपको बेहद पसंद आएगा। ट्राई करना यूज़ करना यूज़ करने के बाद आपको क्या करना है, आपको दोबारा मेरे चैनल पे आना है, अपनी जो एक्सपीरियंस है मेरे साथ शेयर करने हैं। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, साथ ही साथ ट्विटर पर, फेसबुक पर आप जहाँ शेयर कर सकते हैं वहाँ वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर कोई रिक्वेस्टिंग वीडियो है या कोई डाउट हो तो कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप चाहें तो मुझसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ आप अपने बिफोर आफ्टर के फोटो शेयर करके अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो से, तब तक stay healthy, be safe, bye bye, take care.